नोर्थ कोरिया लगातार अपने हतियारों के जगीरे को बढ़ा कर इलाके में हलचल तेज कर रहा है नोर्थ कोरिया कभी हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइलें तो कभी बेलेस्टिक मिसाइल लॉंच कर दक्षिन कोरिया और जपान में हड़कम मचा देता है एक बार फिर नोर्थ कोरिया ने चोकाने वाला दावा कर इलाके में तनाव को बढ़ा दिया है तानाशा किम जोंग उन ने अपने लेटेस्ट और खतरनाक सुसाइट ड्रोन को लॉंच कर दुनिया भर में संसनी मचा दी है माना जा रहा है कि किम को मिसाइलों के अलावा अब ड्रोन भी पसंद आने लगे है North Korea ने इस ड्रोन के सफल टेस्ट का दावा किया है North Korea के आत्म गाती ड्रोन के सफल लॉंच से किम जोंग उन खासे साइट दिखे बताया जाता है कि किम जोंग उन ने खुद इसकी निगरानी की थी इसमें क्रीम रंग की बेकर बोई हैट पहने किम मुस्कराते वे दिख रहे हैं पार्स में दूरबीन भी रखी है इसका टेस्ट 24 अगस को किया गया था KCNA की रिपोर्ट के मुताबिक टेस्टिंग के दोरान ड्रोन ने टार्गेट को सफलता पूर्वक हिट किया इस पर किम ने ड्रोन्स को आर्टिफिशल इंटेलिजन्स से लेज करने की बात कही किम ने इस दोरान सैना से और ज़्यादा सुसाइट ड्रोन को बनाने के लिए कहा तस्वीरों में ड्रोन को टेंक जैसे दिखने वाले टार्गेट पर हमला करते वे दिखाया गया है आईए जान लेते हैं नौर्थ कोरिया के नए नवेले सुसाइट ड्रोन की खासियत जिसने दक्षिन कोरिया की सासे फुलाके रख दी है ये ड्रोन विसफोटक ले जाने में माहिर होते हैं जिनने दुश्मन के लक्षयों पर गिराने के लिए तैयार किया जाता है एक्सपर्ट की माने तो तस्वीरों में ड्रोन इसराइल के हारोब आत्मगाती ड्रोन, रूस के लेंसेंट्री और इसराइली हीरो 30 की तरह दिख रहा है नौर्थ कोरिया के सुसाइट ड्रोन की टेस्टिक ऐसे वक्त पर हुई है जब अमेरिका और दक्षिन कोरिया की सैना अपने डिफेंस को मजबूत करने के लिए बड़े पेमाने पर युदाव्यास कर रहे है इसका मकसद नौर्थ कोरिया के लगातर हतियारों के टेस्ट से दक्षिन कोरिया का बचाव करना है अमेरिका और दक्षिन कोरिया ने जोइन स्टेटमेंट में कहा की 29 अगस तक चलने वाली उल्ची फ्रीडम शील्ड अभ्यास का मकसद उत्तर कोरिया एक हत्रों के खिलाफ अपनी तैयारी को बढ़ाना है अप्ड़ जईगो दानो आगे उग्जिगान कोसर दाश अब गांजो दरिमिना इस बीच योन हाफ निउज एजनसी की रिपोर्ट के मुताबिक नोर्थ कोरिया ने कहा कि वै दक्षिन कोरिया के साथ सीमा पर बैलेस्टिक मिसाइल लॉंचनों को तेनाद करने की योजना बना रहा है जिनकी रेंच 110 किलोमीटर है जो सियोल के दक्षिन तक निशाना लगाने में सक्षम है केसी एने ने इस महीने की शुरुवात में रिपोर्ट दी थी की कीम जोंग ने 2509 सामरिक बिलेस्टिक मिसाइल लॉंचरों की डिलिवरी का टेस्ट किया था ऐसे में नोर्थ कोरिया और साथ कोरिया के बीच का तरनाव और गहराने की अशंका बढ़ गई है कर दो कर दो प्रुब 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 झाल झाल